Hello everyone, welcome to the SSC Adda 24/7। Guys कैसे हैं? होपफुली बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। और जैसे जैसे दोस्तों डेट आगे बढ़ रही है, आपके एग्जाम है वो नज़दीक आ रहा है और इस लास्ट समय में जो प्रिपरेशन होती है ना, वो सभी एग्ज़ाम्स के ऊपर भारी होती है, ये मान के चल सकते हैं हम लोग। जैसा कि आपने देखा होगा कि जब आप एग्ज़ाम देने जाते हैं और उससे पहले एक दो घंटे पहले बहुत सारी चीज़ें आप पढ़ते हैं और वही एग्ज़ाम में आ जाती है। अब सपोज डेट कि अगर आप एक दो घंटे पहले पढ़ रहे हो, वो काफ़ी कुछ चीज़ें आ रही है, तो सोचो कि पंद्रह दिन पहले जो चीज़ें पढ़ रहे हो अगर वो सारी की सारी एग्ज़ाम में आ जाए तो सिलेक्शन श्योर है, लेकिन पढ़ना पड़ेगा गाइज, है ना। तो चलिए गाइज स्टार्ट करते हैं आज के लाजवाब सेशन को। और आज का पहला क्वेश्चन है बहुत ही प्यारा सा, और कौन है जो इसका करेक्ट आंसर देगा। और आज के क्वेश्चन है वो बड़े इजी है, इजी लेवल के हैं, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप इन सभी क्वेश्चन के आंसर्स आप ही दो तो बड़ा अच्छा भी लगेगा और एक कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा। What is called combinational key? भाई आपने देखा होगा कि कीबोर्ड के अंदर टोटल 104 से 108 की है, टोटल 104 से 108 की है। उसमें से alpha numeric, alphabetic, numeric, logical key तो है ये, कर्सर मूवमेंट वाली है। उसके अलावा टोगल की है जो ऑन ऑफ की के नाम से जानी जाती है, और स्पेशल की है। स्पेशल की में कॉम्बिनेशनल की है, वो आपके शिफ्ट और कंट्रोल को माना जाता है, है ना। ये किसी के साथ में कंबाइन होकर के कुछ एक्स्ट्रा है जो आपको रिजल्ट देते हैं, है ना। तो आपका सी ऑप्शन है वो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। Which device is generally use to select और हाईलाइट, है ना। सेलेक्ट और हाईलाइट करने के लिए प्राय किस डिवाइस का उपयोग करते हैं आप लोग? आपको सेलेक्ट भी करना और हाईलाइट भी करना है, तो कौन सी डिवाइस का यूज़ करोगे? Very good afternoon, thank you sir, आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं सर। KVS का एग्जाम कंप्यूटर पे होगा या पेपर पे? ऑनलाइन होगा ना पेपर आपका। चलिए, which device is generally use to select और हाईलाइट, है ना। सेलेक्ट करने या हाईलाइट करने के लिए प्राय किस डिवाइस का उपयोग किया जाता है? कीबोर्ड का, माउस का, स्कैनर का या आइकन का? कैसे होता है भाई? हाईलाइट के लिए तो बहुत ही सिंपल सा पॉइंटिंग डिवाइस जो है, जितनी भी पॉइंटिंग डिवाइस है, जो पॉइंटिंग डिवाइस है बेसिकली आपके सेलेक्ट करने के लिए ही यूज होती है। आप मुझे नाम बताओ, पॉइंटिंग डिवाइस के नाम बताओ, जितने भी पॉइंटिंग डिवाइसेज है। एक बार सभी गाइस प्लीज़ शेयर कर देंगे अपने दोस्तों के बीच में, तो जिससे थोड़ा कॉन्फिडेंस मेरा भी अच्छा रहे। मैं भी कभी सौ पढ़ाऊँ ऐसे, क्योंकि देखो <laughs> मस्त चीज़ें पढ़ाता हूँ तो सौ लोगों तक तो पहुँचाओ यार इसे, है ना। काफ़ी दोस्त है वो कई बार है जो क्लास को क्या देखते हैं, रिकॉर्डेड देखते हैं, तो लाइव में बड़ा मज़ा आता है, है ना। अब देखो जी, आपसे बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन पूछ लिया गया है। यहाँ पर क्या पूछा गया है, इतना इजी आएगा क्या? देखो बेसिक कंप्यूटर से ही तो चीज़ें पूछी जाती है और 10 क्वेश्चन आते हैं, उसमें से 2-3 क्वेश्चन बहुत ही ईजी आते हैं। ऐसा नहीं है कि वहाँ पर आपको आ, कोई इंजीनियर बनाया जाएगा, कंप्यूटर इंजीनियर, है ना। बेसिक नॉलेज होना जरूरी है। जैसे कंप्यूटर है, अब कंप्यूटर है an efficient data storage device, able to analyse data, able to maintain complete confidently या समटाइम्स इन्फेक्टेड बाय वायरसेस, है ना। बताइए दोस्तों क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? ऑल होगा। यहाँ पर कंप्यूटर की एक छोटी सी वर्किंग डेफिनेशन भी आपको यहाँ पर देखने को मिल गई। अगर कंप्यूटर की कंप्लीट डेफिनेशन हम लोग देखें तो ये एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, डेटा प्रोसेस करने, डेटा को स्टोर करने, डेटा को रिट्रीव करने, तेज गति से डेटा प्रोसेसिंग करने या डेटा प्रोसेसर के रूप में जानी जाती है। ये आपके क्या an efficient data storage device है, एनालाइज भी करता है डेटा को, और आपकी जितनी भी सिक्योरिटी है, गोपनीयता है ना, कॉन्फिडेंटली, ये सारी की सारी चीज़ें हैं वो आपको, हाँ देखो किसी में 10 आएंगे, किसी में 20 आएंगे, किसी में 5 आएंगे। ये जो नॉन टेक्निकल आपका एग्जाम है इसमें सब में अलग अलग रेशियो है कंप्यूटर के क्वेश्चन का। तो जैसे आपके 20 क्वेश्चन आएंगे जेएसए के अंदर, जूनियर सेक्रेटेरियल के अंदर, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर आएगा ऑल 4, है ना, सारी के सारे करेक्ट आंसर है। इमेज फाइल फॉर्मेट इच, यहाँ पर इमेज फाइल फॉर्मेट है उसके बारे में बताओ। मैथ की क्लास बंद नहीं हुई क्या? अरे मैथ की क्लास बंद हो जाएगी, मैथ की क्लास थोड़ी सी लेट शुरू हुई है ना, तो इस वजह से थोड़ा चलने दो उसको भी, है ना। बिल्कुल बिल्कुल, बताओ बेटा, बताओ बताओ बताओ, जल्दी जल्दी बताओ। अपने हर्षराज जी, साक्षी जी, दिव्या सेठ साहब और कांता जी, सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इमेज फाइल फॉर्मेटर, देखो फॉर्मेट, फॉर्मेटर नहीं, ये है बीएमपी। बीएमपी का जो फुल फॉर्म है वो क्या है? बिटमैप, बिटमैप है ना, इमेज का ही फॉर्मेट है ये, है ना, ऑल है। आप टी आई एफ एफ के बारे में बताओ, जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप, इसे फुल फॉर्म आ सकती है, जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप है ना, फोटोग्राफिक एक्सपर्ट शॉर्ट में लिख रहा हूं बेटा, एक्सपर्ट ग्रुप है ना। अब देखो यहां पर टी आई एफ एफ का फुल फॉर्म है tagged image file format, very good. इसको क्या बोलेंगे? Tag image, tag image file format के रूप में जाना जाता है, फॉर्मेट के रूप में जाना जाता है किसको? टी आई एफ एफ को, है ना। बिल्कुल सही बताया तनु शर्मा जी, अपडेटेड हो, very good very good. In window add और remove program, add new hardware, modem, account, ETC icon are located in. Window में add remove program, add new hardware, modem, account आदि आइकन है वो आपको कहां पर देखने को मिलेंगे। Very good afternoon Babli ji, Divya Seth साहब, very good very good very good.
Very good very good very good, बहुत ही बढ़िया। बताओ जी जल्दी जल्दी बताओ देखें। हम्म हेमराज जी, गुजर साहब, बताइए गाइस। ये सारे के सारे ऑप्शन आपको डेस्कटॉप में नहीं मिलेंगे, ना ही टास्क बार में, ना ही ऑफिस में। ये सारे के सारे आपको कहाँ मिलेंगे? कंट्रोल पैनल के ऊपर मिलेंगे। कहाँ पर मिलेंगे? कंट्रोल पैनल पर मिलने वाले हैं, है ना। ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, है ना। Which of the following not an example of an operating system, इनमें से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम का एग्जाम्पल नहीं है? अच्छा मुझे बताओ, ऐसा कौन सा विंडो का यानी माइक्रोसॉफ्ट का ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसमें स्टार्ट बटन नहीं है? बताओ देखें, बताओ बताओ जल्दी बताओ, जल्दी बताओ गाइस, जल्दी बताओ। ऐसा कौन सा विंडोज का ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसमें स्टार्ट बटन नहीं है? बताओ कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम का या कह सकते हैं संस्करण है जिसमें स्टार्ट बटन आपको देखने को नहीं मिलेगा? बताओ जी जल्दी बताओ देखें। सबसे पहले कौन बताएगा? Office ten is the right answer, very good. Office ten है वो क्या नहीं है आपके, आपके ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। विंडो एट है, यूनिक्स है, रेड हैट लाइनेक्स है, ये ऑपरेटिंग सिस्टम है। और बताइए फटाफट, Office ten very good. Window ninety eight नहीं, विंडो, विंडो का जो एट संस्करण था, है ना, विंडो का जो एट एडिशन था, विंडो 8.1, 8.2, 8.3, प्रोफेशनल, इस टाइप के बहुत सारे आपके यहाँ पर इसके संस्करण देखने को, एडिशन देखने को मिले थे। उसके अंदर क्या नहीं था, क्या नहीं था, क्या नहीं था, क्या नहीं था? स्टार्ट बटन नहीं था। विंडो 10 में तो है स्टार्ट बटन भाई, विंडो 10 में तो है स्टार्ट बटन, है ना। इवन विंडो 11 में भी है, है ना। ये रहा देखो, ये देखो, ये रहा, ये रहा स्टार्ट बटन, ये रहा स्टार्ट बटन है, ये रहा स्टार्ट बटन, है ना। और देखो ये कौन सा एडिशन है इसके बारे में भी बताता हूँ मैं आपको, है ना। <clears throat> ये रहा विंडो 10 प्रो है अपने पास में, विंडो 10 प्रो है ना, स्टार्ट बटन है इसमें। इवन विंडो 11 में भी स्टार्ट बटन है, है ना। जो मेरे सामने कंप्यूटर रखा हुआ है, है ना, नोकिया के फ़ोन में था। Very good very good very good. Exam city का 10 से 15 दिन में आपको पता चल जाएगा। यहाँ पर बोला गया है टास्क मैनेजर, तो इन ऑप्शन में तो आपके कंट्रोल अल्ट्रल डिलीट है वो सही होगा, बाकी कंट्रोल शिफ्ट और एस्केप की के साथ, एस्केप की के थ्रू भी आप ओपन कर सकते हैं ना। कंट्रोल अल्ट्रल सॉरी कंट्रोल शिफ्ट और एस्केप की से भी आप क्या कर सकते हैं, टास्क मैनेजर है वो ओपन कर सकते हैं ना। कंट्रोल, कंट्रोल शिफ्ट और एस्केप की के थ्रू भी आप डायरेक्ट कर सकते हो, ये इसके थ्रू आप डायरेक्ट कंट्रोल पैनल है वो ओपन कर सकते हो। तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ फिलहाल तो क्या होगा, डी ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास में, not a high level language, इनमें से कौन सी है जो हाई लेवल लैंग्वेज नहीं है? इनमें से कौन सी है जो हाई लेवल लैंग्वेज नहीं है? Control alt delete, very good very good very good Abhishek ji, बहुत बढ़िया, सनी जी, काजल जी, कोहली साहब और सभी गाइज एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए, फटाफट सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए। यहाँ पर बोला है not a high level language, Java है, पाइथन है, पीएचपी है, असेंबली है, ये कैसी लैंग्वेज है? लो लेवल लैंग्वेज है। ये कैसी है?
लो लेवल लैंग्वेज के रूप में इसे जाना जाता है, लो लेवल लैंग्वेज, है ना। तो करेक्ट आंसर आपका क्या होगा? Assembly, assembly is the right answer, है ना। नेक्स्ट है स्कैनर स्कैन्स, है ना। स्कैनर किसको स्कैन करता है भाई? स्कैनर है वो किस किस को स्कैन करता है? बताओ बताओ जल्दी बताओ जल्दी बताओ। C option, very good. Scanner है वो आपके क्या है, पिक्चर को भी और टेक्स्ट को भी, यानी बोथ पिक्चर एंड टेक्स्ट दोनों को क्या करता है, स्कैन करता है। स्कैनर है वो क्या है? <coughs> स्कैनर है वो क्या है आपके, डिजिटाइजर है, डिजिटाइज सॉरी डिजिटाइजर, डिजिटाइजर के रूप में भी जाना जाता है। ये एक प्रकार की इनपुट डिवाइस भी है, ये एक प्रकार की इनपुट डिवाइस डिवाइस है, ओनली इनपुट डिवाइस है, है ना। असेंबली इज लो लेवल, दोनों, वेरी गुड। नेक्स्ट है द डेटा और content of memory are not lost even when the power is switched off, है ना। इस जब बिजली बंद हो जाती है तो मेमोरी के डेटा या कंटेंट है वो गुम नहीं होते हैं। किस में नहीं होते हैं? <coughs> बताओ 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 जल्दी बताओ। Input device is very good. ROM, EP ROM या double EP ROM, double EP ROM या आपके ऑल ऑफ अबो, बताओ देखें, जल्दी बताओ जल्दी बताओ जल्दी बताओ। हम्म, आशुतोष जी को याद किया और वो क्या आगे, अरे भाई सौ साल जिएंगे, बहुत बड़ी तकलीफ होगी फिर तो, <laughs> है ना। वह जब बिजली बंद हो जाती है तो भी मेमोरी के डेटा या कंटेंट गुम नहीं होते हैं। तो ये तो भाई देखो, आप रोम के ही तो पार्ट है, है ना, ये रोम के ही तो पार्ट है। ऑल ऑफ अबो है वो आपका करेक्ट आंसर होगा। ये तो इसका तो फुल फॉर्म क्या हो गया, रीड ओनली मेमोरी। इसका तो क्या हो गया, रीड ओनली मेमोरी, है ना। ये ईपी रोम है, इलेक्ट, ये क्या है, erasable programmable, erasable programmable, programmable read only memory. ये है electrically, electrically erasable, erasable programmable read only memory, है ना। तो ये तो सारी की सारी रोम है, तो आप डी ऑप्शन लगाओ ना इसमें, है ना। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, very good very good very good. चलिए इलेवन नंबर के बारे में बात करते हैं। देखो गाइज, मैं आपको एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी देना चाहता हूँ, बहुत ही बड़ी। सर ये क्लास नॉन टेक्निकल के लिए भी है क्या? डेफिनेटली उनके लिए ही है, है ना। बिल्कुल जी हाँ, ये नॉन टेक्निकल के लिए ही है, ज़्यादा मतलब अच्छे लेवल के क्वेश्चन नहीं है इसके अंदर, नॉर्मली जो आपके एग्जाम में आते हैं, है ना, वही वाले हैं। Provide authenticity of electronic data, electronic data की प्रामाणिकता उपलब्ध करवाता है। कौन करवाता है? देखो अगर आपके पास में ग्रेजुएशन में कंप्यूटर डिग्री या डिप्लोमा है तो एक बहुत ही प्यारी सी वैकेंसी आ रखी है जिसमें आप ये समझ लो कि अगर नौकरी लग जाते हैं और आपके अच्छे कॉन्टैक्ट्स हैं तो सरकार के दूसरे पोजीशन पे आप देखो स्किल्स है पहुंच सकते हो, लेकिन उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी। अगर आपके पास में डिजिटल सिग्नेचर, अगर आपके पास में मान लो कंप्यूटर में या डिग्री या डिप्लोमा है तो वो वैकेंसी राजस्थान में निकली है सूचना सहायक के लिए, उसके फॉर्म की लास्ट डेट 25 फरवरी है, है ना। और अदर स्टेट के स्टूडेंट भी भर सकते हैं उसमें अप्लाई। 1100 समथिंग, वैसे 2730 पोस्टें हैं और अदर स्टूडेंट के लिए 1100 समथिंग पोस्टें हैं, काफ़ी ज़्यादा पोस्टें हैं। मतलब what was the first electronic digital computer? First electronic digital computer में था क्या था फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर में? बताओ गाइस, जल्दी बताओ देखें। और <clears throat> उसमें 90 क्वेश्चन है वो कंप्यूटर के आएंगे, मतलब 60%, फिर बाकी रीजनिंग है, फिर थोड़ा बहुत राजस्थान का जीके। अगर आप थोड़ी बहुत मेहनत करो तो उसमें नौकरी ले सकते हो। ये आंसर दे रहे हैं, ट्रांजिस्टर नहीं थे उसमें, वॉल्व थे, vacuum tube. First electronic computer में क्या था? वैक्यूम ट्यूब थे, जिन्हें निर्वात नली के नाम से भी जाना जाता है, निर्वात नली के नाम से जाना जाता है। ट्रांजिस्टर है वो सेकंड जनरेशन में थे, ट्रांजिस्टर थे वो सेकंड जनरेशन में। The type of network topology is not, है ना, कौन सी है जो आपको यहाँ पर टोपोलॉजी के रूप में नज़र नहीं आ रही है? हाँ बिल्कुल, देखो एक साथी हमारे साथ में जुड़े हुए हैं, रवि कुमार जी बेनीवाल साहब, सीईटी के एग्जाम में आपके कारण कंप्यूटर सारे क्वेश्चन राइट हो गए, है ना। ग्रेजुएशन में कंप्यूटर से, हाँ ग्रेजुएशन में कंप्यूटर होनी चाहिए, है ना, तो आप भर सकते हो फॉर्म। अगर पॉलिटेक्निक डिप्लोमा ओ लेवल सी, आपके A level B level C level भी आपके पास में सर्टिफिकेट है कंप्यूटर से रिलेटेड, तो आप भर सकते हो। Hub is the right answer. अच्छा मुझे ये बताओ कि बस टोपोलॉजी होती है, उसमें क्या होता है, एक चैनल होता है कम्युनिकेशन चैनल, जहां पर है जो सारे के सारे कंप्यूटर जुड़े हुए रहते हैं बस में। अगर ये ये खराब हो गया कम्युनिकेशन चैनल तो आपका नेटवर्क डिस्ट्रॉय हो जाएगा। रिंग में क्या होता है कि एक रिंग के माध्यम से कंप्यूटर है, रिंग में जुड़े हुए होते हैं, है ना। इसमें भी एक कंप्यूटर के खराब में समस्या हो सकती है। स्टार में है वो एक नोड से, एक नोड से जुड़े हुए होते हैं, मतलब एक पॉइंट से जुड़े हुए रहते हैं। बेसिकली ये हब होता है, लेकिन टोपोलॉजी है वो स्टार टाइप की होती है ना। कंपेयर इज, कंपेयर क्या है, what is compare, compare क्या है जल्दी बताओ देखें। <coughs> अच्छा मेरा तो ग्रेजुएशन ही नहीं हुआ है। Very good very good very good. Sir C है क्या? सी है, हाँ बिल्कुल सी वाले भर सकते हैं। Completed is mesh topology, tree topology भी होती है। डेली क्लास आपके दो बजे से स्टार्ट होती है भाई। कंपेयर है वो अर्थमेटिक फंक्शन नहीं है एएलयू का, लॉजिकल फंक्शन है, लॉजिकल कार्य करता है। एएलयू का मतलब बराबर, छोटा, बड़ा, ये आदि चीजें ऑल नहीं है, है ना। इनपुट आउटपुट तो इनपुट आउटपुट फंक्शन करता ही नहीं है एएलयू तो। इनपुट आउटपुट फंक्शन करने के लिए तो दूसरों को रखा है एएलयू ने, है ना, कंट्रोल यूनिट को रखा है, जिसमें बेसिकली रजिस्टर्स, है ना, और अर्थमेटिक है ऑपरेशन वो कंपेयरिंग का नहीं है, वो जोड़ने घटाने का कार्य है, है ना। Chart in M S Excel is presented in which of the following group. अब देखो ये क्वेश्चन है ना, बड़ा ही इंटेलिजेंट क्वेश्चन है। अगर हम बात करें <clears throat> वर्ड की या एमएस ऑफिस की बात करें, है ना, तो ये जो चार्ट वगैरह है, शेप्स है, वो आपके इंसर्ट मेन्यू में आपको मिलेंगे। किसमें मिलेंगे? इंसर्ट मेन्यू में। और इंसर्ट मेन्यू में भी ऑप्शन होता है इलिस्ट्रेशन का, इलिस्ट्रेशन का ऑप्शन होता है, है ना। लेकिन एमएस एक्सेल में एक चार्ट का भी अलग से ग्रुप होता है, चार्ट ग्रुप भी होता है, चार्ट ग्रुप भी होता है। तो मैं यहाँ पर आपको ये क्वेश्चन जो लेकर के आया हूँ, है ना, ग्राफ ग्रुप नहीं होता है, चार्ट ग्रुप होता है। मैं ये क्वेश्चन लेकर के आया हूँ, ये आपके एमएस ऑफिस पूरा कंप्लीट रिलेट रिलेवेंट होकर के लेकर के आया हूँ। एमएस ऑफिस के अंदर इलिस्ट्रेशन में आपको ऑप्शन मिल मिलते हैं। बेसिकली देखो मैं आपको कुछ चीज़ें हैं वो करके भी बता देता हूँ। देखो अगर मैं यहाँ पर वर्ड ओपन करूँगा, क्या ओपन करूँगा? वर्ड, है ना, वर्ड ओपन करूँगा तो वर्ड के इंसर्ट में ये जो चार्ट मुझे मिलेंगे ये कहाँ पर मिलेंगे? इलिस्ट्रेशन में। ये कहाँ पर मिलेंगे मुझे? इलिस्ट्रेशन में मिलेंगे, है ना। और इसके कंपेरेटिव, इसके कंपेरेटिव अगर मैं यहाँ पर क्या ओपन करूँगा, एक्सेल ओपन करूँगा, एक्सेल ओपन करूँगा अगर, है ना, क्या ओपन करूँगा, एक्सेल ओपन करूँगा, तो एक्सेल के अंदर मुझे एक अलग से क्या मिलेगा, चार्ट का एक ऑप्शन मिलेगा अलग से, है ना। तो ये थोड़ा सा आप इसको बहुत अच्छे से देख के चलिएगा, क्योंकि कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं हम लोग। The following option appear in the fill command of M S PowerPoint format background. Format background होता है डिजाइन ग्रुप के अंदर। फॉर्मेट बैकग्राउंड कौन से ग्रुप में होता है? डिजाइन ग्रुप के अंदर होता है। डिजाइन ग्रुप के अंदर होता है फॉर्मेट बैकग्राउंड, है ना। फॉर्मेट बैकग्राउंड है वो डिजाइन ग्रुप में होता है, और उसमें आपको कौन कौन से ऑप्शन मिलते हैं, उसमें देखो जी ये ये ऑप्शन मिलते हैं आपको। देखो जी आप खुद सोचोगे कि हाँ सर आप तो बात तो सही बता रहे हैं। डिज़ाइन के अंदर जाओगे आप, मुझे यहाँ से क्या करना पड़ेगा, एक न्यू ले लेता हूँ, है ना, न्यू क्रिएट कर लेता हूँ ताकि आपको समझाने में मैं मुझे ईजी रहेगा। ये देखो जी ये रहा, ये फॉर्मेट बैकग्राउंड होता है। किसमें होता है? डिज़ाइन ग्रुप में। किसमें होता है? डिज़ाइन में। ये फॉर्मेट बैकग्राउंड है। जैसे मैं फॉर्मेट बैकग्राउंड के ऊपर क्लिक करूंगा तो ये सारे के सारे ऑप्शंस है वो मुझे यहाँ पर देखने को मिलेंगे। ये देखो ये रहा, है ना, solid fill, gradient, picture to texture, pattern fill, ये सारे के सारे मुझे देखने को यहाँ पर मिलेंगे, है ना। मेहनत करवा रहे हो आप लेकिन शेयर नहीं कर रहे हो क्लास को, है ना। तो <clears throat> सॉलिड भी मिलेगा, ग्रेडियंट भी मिलेगा, पिक्चर और टेक्सचर, ये सारे के सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। पेन ड्राइव, पेन ड्राइव है, पेन ड्राइव क्या है, पेन ड्राइव क्या है गाइस, एक बार शेयर कर दो यार, है ना। <clears throat> अब सोच लो कि <laughs> मेहनत ही मेरे से करवा रहे हो तो थोड़ा सा इसका आउटपुट तो दो यार, हंड्रेड तो क्रॉस करो प्लीज़।
A static, a static secondary storage unit, a magnetic secondary storage unit, a removable secondary storage unit या नन ऑफ दीज। क्या आंसर दोगे, क्या आंसर दोगे? वायरल अंजलि जी, राशि जी और Meenakshi Priya ji. Hmm, thank you Meenakshi ji. A answer दे रहे हैं, ऑल नहीं होगा सर, मेरा कंप्यूटर वाले सर के यहाँ 2021 वाला वर्जन नहीं है। अरे यार उनको बोलो 2021 वाला इंस्टॉल करें। स्टैटिक सेकेंडरी मेमोरी नहीं है, रिमूवेबल है ये, रिमूवेबल। हटाई, आप हटा करके जेब में डाल के और ले जाओ आराम से। ये देखो मैंने हटा रखी है <laughs> है ना। देखो जी, in M S Excel if special character is stored in cell then what will be by default alignment, है ना। बाय डिफॉल्ट अलाइनमेंट क्या होगा, है ना। देखो ये करके ही देख लेते हैं हम, ये करके ही देख लेते हैं, ये करके ही देख लेते हैं, है ना। ये स्पेशल कैरेक्टर मैंने डाल दिया शिफ्ट के साथ ये, है ना, और यहाँ पे आ गया, लेफ्ट साइड में ही है, है ना। बताओ जी, अब बताओ। हम्म, वेरी गुड, ओ सी होगा। हम्म, देखो राइट तो होगा ही नहीं, राइट होगा ही नहीं, लेफ्ट एंड टॉप या left and bottom special character है वो कैसे होगा? देखो बाय डिफॉल्ट अलाइनमेंट होता है, by default, by default alignment align होता है, वो आपका लेटर है वो तो लेफ्ट होगा, लेटर है वो तो कैसा होगा, लेफ्ट, और जो नंबर है वो राइट अलाइन होंगे, जो नंबर है वो कैसे होंगे, राइट अलाइन होंगे। Very good, very good, very good Tanu Sharma ji, बहुत बढ़िया, यही चीज, यही चीज मैं चाह रहा था। Left and top, left and top या लेफ्ट एंड बॉटम, क्या होगा दोनों में से, दोनों में से क्या होगा बेटा? Left and top, very good, left and bottom, very good, very good, very good. Number right में होंगे, very good, very good, very good. देखो टॉप में तो होंगे ही नहीं, है ना। लेफ्ट एंड बॉटम इसका करेक्ट आंसर होगा, लेफ्ट एंड बॉटम में होंगे, है ना, बी ऑप्शन होगा बेटा, टॉप नहीं होगा, है ना। Email address sign, email address का साइन क्या है? ईमेल एड्रेस का साइन लेफ्ट एंड बॉटम, है ना, टॉप नहीं होंगे, लेफ्ट एंड बॉटम। चलिए बताइए, देखें जल्दी जल्दी बताइए, फटाफट फटाफट बताइए, देखें सबसे पहले किसका उत्तर आएगा, जल्दी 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 जल्दी, फटाफट फटाफट, क्विकली क्विकली क्विकली।
At the rate, very good very good very good. देखो ये जैसे क्या होता है, जैसे ईमेल आईडी होती है, है ना, ये ईमेल आईडी है, तो ये एट द रेट है वो डोमेन नेम को क्या करता है, डोमेन नेम को क्या करता है, अलग करता है। ये तो नेम हो गया, है ना, ये भी आपके यूनिक ही होता है, सबके नहीं होता है, है ना, एक जैसा। What is cache memory? Cache memory क्या है? Small buffer storage, permanent storage या मेन मेमोरी या ऑल ऑफ अबव? क्या है कैश मेमोरी, किस रूप में जाना जाएगा? Dalbir Singh ji very good very good very good. बताओ जी, बताओ बताओ बताओ, फटाफट बताओ जी, जल्दी जल्दी बताओ, अब इंतजार नहीं हो रहा है, है ना। Domain name, user name, very good, अलग करता है, है ना। ये क्या है? स्मॉल बफर स्टोरेज है, एक छोटा बफर स्टोरेज है, है ना, cache memory. Which of the following is example of a storage device? Magnetic disk, tape, DVDs या all of above. Storage device के एग्जाम्पल कौन कौन से है बताओ जी, क्विकली बताओ यार, ऐसे शर्माओ मत, ऐसे आंसर देने में, ऐसे नई नवेली दुल्हन की तरह शर्मा रहे हो, दूं या नहीं दूं, दूं या नहीं दूं, कोई सासू जी थोड़ी खड़े हैं पीछे, जल्दी बताओ। मैग्नेटिक डिस्क है, टेप्स है, magnetic tape, digital versatile disc और वीडियो डिस्क है ना, ऑल ऑफ अबो ऑप्टिकल डिस्क की कैटेगरी में आती है। डी आंसर होगा आपका। What are the feature of Linux operating system? Torvalds थे, उनके पास में प्रोजेक्ट बनाने के लिए पैसे नहीं थे, लेकिन इंटेलिजेंट थे, है ना। यूनिक्स को देख करके पूरा का पूरा एज इट इज क्लोनिंग कर दी, ये लो भाई साहब, है ना, ओपन सोर्स कर दिया, जिसको भी चाहिए ले जाओ, है ना। उसी की वजह से आज है जो जो विकलांग इंजीनियर है वो उस सोर्स कोड की वजह से क्या करते रहते हैं, नए नए सॉफ्टवेयर डेवलप करते रहते हैं, है ना। बहुत ही बढ़िया। माही पांडे जी डी आंसर बता रहे हैं। मल्टीटास्किंग भी है, मल्टी यूजर भी है, ग्राफिकल इंटरफेस भी देता है। ओलो पबो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नो प्रिंटर टाइप, एक प्रिंटर का प्रकार नहीं है, इनमें से कौन सा है जो प्रिंटर का टर, ये प्रकार नहीं है, टरकार नहीं प्रकार। बताओ जी जल्दी बताओ। और एक बार है ना सभी साथी शेयर और लाइक कर दो, और जिनको भी इंफॉर्मेटिक असिस्टेंट से रिलेटेड कोई इंफॉर्मेशन चाहिए है ना, तो आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो। कहाँ पर? राजस्थान अड्डा 24/7 पर। मैं वहाँ पर अभी मेरी क्लासें चल रही है, है ना। <clears throat> देखो KVS में भी चल रही है, लेकिन वो तो अब एग्ज़ाम होने वाला है, लेकिन लेटेस्ट वैकेंसी है जिनके पास में degree diploma in relevant computer के अंदर है मान लीजिए, तो आप डी ऑप्शन सही लगा रहे हैं। स्पेशल प्रिंटर, थर्मल प्रिंटर है, डॉट मैट्रिक्स, लेजर प्रिंटर है, टाइप है। You can start Microsoft Word using the button, किस बटन के थ्रू है जो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड स्टार्ट कर सकते हैं, है ना, किसके थ्रू कर सकते हैं बताओ। वहाँ पर इंफॉर्मेटिक असिस्टेंट में ये जो परम बैच है उसके अंदर आपको पूरी पीडीएफ मिलती है, है ना।
बिल्कुल जी। तो भाई साहब यहाँ पर वर्ड के, वर्ड को स्टार्ट करना है तो स्टार्ट बटन के थ्रू आप कर सकते हैं। स्टार्ट बटन के थ्रू है जो आप वर्ड स्टार्ट कर सकते हैं। उसके अलावा राइट क्लिक, राइट क्लिक में न्यू बटन से भी आप स्टार्ट कर सकते हैं, न्यू से भी कर सकते हैं। Window R, window plus R में आप विनवर्ड टाइप करके, विनवर्ड टाइप करके भी आप स्टार्ट कर सकते हैं। Use to place decorative text in M S Word document. बताओ जी, एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में डेकोरेटिव टेक्स्ट रखने के लिए उपयोग किया जाता है, किसका उपयोग किया जाता है? ड्रॉप कैप का, वर्ड आर्ट का, टेक्स्ट का, चार्ट का, किसका उपयोग किया जाता है? हम्म, हाँ कर सकते हैं आप अप्लाई, सीमा यादव जी आप कर सकते हैं, है ना, कर सकते हैं। आपके पास में डिप्लोमा है कंप्यूटर में तो कर सकते हैं डेफिनेटली। बहुत अच्छी जॉब है और कोई ज़्यादा मेहनत नहीं करनी और कोई ज़्यादा आपको सब्जेक्ट भी नहीं पढ़ने हैं, है ना। जो भी पढ़ना है उसमें कंप्यूटर में पढ़ा रहा हूँ, है ना, और बहुत ही प्यार से आपको पूरा का पूरा सिखाएंगे। <clears throat> Word art is the right answer. Which shortcut key use for paste formatting? Not paste, that paste formatting, है ना। बताओ, ये पेस्ट नहीं है, पेस्ट फॉर्मेटिंग के बारे में पूछा है। जो बेसिकली किस में यूज लेते हैं आप? फॉर्मेट पेंटर में। किस में यूज लेते हैं? फॉर्मेट पेंटर में यूज लेते हैं। Format painter, format painter, format painter में यूज लेते हैं, है ना। बताओ जी, जल्दी बताओ, देखें फटाफट, जल्दी जल्दी। बी ऑप्शन दे रहे हैं, very good answer. Control shift plus V, है ना। कॉपी करने के लिए कॉपी फॉर्मेटिंग, कॉपी फॉर्मेटिंग, है ना, उसमें कंट्रोल वी यूज लेते हैं आप, ये सॉरी कंट्रोल शिफ्ट और सी यूज लेते हैं, है ना। Computer program that convert a program into machine language, है ना। एक कंप्यूटर प्रोग्राम जो किसी प्रोग्राम को मशीन लैंग्वेज में बदलने का काम करता है। जीके जीएस की भी क्लास होगी, डेफिनेटली होगी जी। Very good, very good, very good, very good, है ना। देखो, जिनको भी इंफॉर्मेटिक असिस्टेंट से रिलेवेंट चीज़ें चाहिए तो मेरी क्लास होती है रात को आठ बजे वहाँ पर राजस्थान अड्डा पर। आप किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन मेरे से चाहते हैं तो आप वहाँ पर जुड़ सकते हैं। कंपाइलर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, C option. What is the meaning of dot in email address, है ना। डॉट इन का मतलब क्या है? डॉट इन का मतलब क्या है? एग्जाम अरे भाई साहब <laughs> वेरी गुड वेरी गुड, बताओ बताओ जल्दी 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 क्विकली आंसर आने दो बेटा। हाँ, at a time interpreter line by line करता है, हो गया हो गया हो गया, है ना। देखो इंडिया डॉट इन का मतलब क्या है, यहाँ पर इंडिया है, डॉट इन का मतलब क्या है, इंडिया। कर सकते हो आप श्वेता सिंह जी, अप्लाई कर सकते हो। In DOS which of the following command is use to delete sub directories of a directory include all files, है ना। ये क्वेश्चन है वो बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है, बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है। आपको डोस में कौन सी कमांड है वो सभी फाइलों सहित एक निर्देशिका के उपनिर्देशिका को मिटाने के लिए उपयोग की जाती है। तो ये जो डायरेक्टरी और उसकी सब डायरेक्टरी होती है वो ट्री टाइप में होती है, है ना। तो आपको क्या करना पड़ेगा, डेल ट्री का इस्तेमाल करना पड़ेगा, डेल ट्री का यूज आपको करना पड़ेगा, है ना। और ये है आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन। ये आपके लिए कैसा क्वेश्चन है, होमवर्क क्वेश्चन है, और इसका आंसर मुझे आप कमेंट दे करके बताओगे। और जो साथी KVS नॉन टीचिंग की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए एक बहुत ही अच्छी गाइडेंस है। गाइडेंस ऐसी है कि देखो, जब भी आप एग्ज़ाम देने जाते हैं उससे पहले अगर आप पहले ही 25 बार एग्ज़ाम दे लेते हैं तो जो गलतियां जो आप एग्ज़ाम में, है ना, एग्ज़ाम में करते हैं वो गलतियां आप अवॉइड कर सकते हैं थ्रू द टेस्ट प्रैक्टिस, और या कह सकते हैं रिवीजन मोड में भी। और साथ में अगर उन चीज़ों का आपको सोल्यूशन भी मिले तो ये सोने पे सुहागा है, और ये आपको ज्वाइन करना ही चाहिए और डेफिनेटली आपको फ़ायदा मिलेगा। आप अड्डा 24/7 की मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, ऑल कोर्सेज में जाइए, एसएससी कैटेगरी में KVS नॉन टीचिंग पे आपको जाना है। यहाँ पर आप जैसे ही नॉन टीचिंग में जाएंगे तो नीचे आपको चार टेस्ट सीरीज का ऑप्शन मिलेगा। ये सारी की सारी टेस्ट सीरीज है KVS सिलेक्शन ऑफिसर के लिए, assistant section officer, junior secretarial, senior secretarial और स्टेनोग्राफर के लिए। और इनकी प्राइस कोई ज़्यादा नहीं है, है ना। आप इनमें अगर एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहते हैं तो कूपन कोड Y400S यूज़ कीजिए और इसका फ़ायदा उठाइए और डेफिनेटली बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। और भी बाकी जितने भी अपने एसएससी के कोर्सेज हैं उनके ऊपर आप एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहते हैं लाइव कोर्स में तो कूपन कोड Y400 यूज़ कीजिए, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। आप आप मतलब KVS ही नहीं, आप इंडिया की किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो सारे के सारे कोर्सेज अड्डा 24/7 की मोबाइल एप्लीकेशन पर अवेलेबल है, वो अफोर्डेबल प्राइस में और आपके सिलेक्शन के लिए, है ना। तो मिलते हैं कल फिर पुणे, और आप और भी कोई सजेशन देना चाहते हैं मेरे लिए तो ज़रूर दीजिए, है ना। और फटाफट है जो ये टेस्ट सीरीज मुझे लगता है कि आपको ज्वाइन करनी चाहिए। तो thank you guys, thank you very much.